हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश में हुए MPPSC के प्री एग्ज़ाम के बारे में, जिसकी हम आंसर की आज आपके लिए लेकर आए हैं। और इसमें आंसर की में हम देखेंगे तो सेट नंबर सी यानी कि पेपर सेट सी का जो है ये हम पेपर डिस्कस करने वाले हैं आज। तो आइए जानते हैं हम पहले क्वेश्चन की तरफ। तो पहला क्वेश्चन जो था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें कुछ तीन कथन प्रमुख रूप से दिए हुए थे, जिसमें से ए नंबर का आंसर हमारा सही था, यानी ए तथा बी, यानी कि कथन एक और दो, इसमें दोनों ही कथन ठीक थे। दूसरे नंबर की प्रश्न की बात करें तो भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची की किस सूची एवं प्रतिष्ठा का संबंध राज्य के विधानमंडल के निर्वाचन से है? तो दूसरे नंबर का जो आंसर ठीक था वो था सी नंबर का। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगले क्वेश्चन में था मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग का गठन कब किया गया था? तो इसमें जो आंसर ठीक था वो था ए नंबर का आंसर, यानी एक फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को इसका गठन किया हुआ था। अगले नंबर का क्वेश्चन जो था, दो या अधिक राज्यों के लिए एक संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग की स्थापना की जा सकती है। कुछ चार ऑप्शन दिए थे, जिसमें से सी नंबर का ऑप्शन सही था, ए तथा बी दोनों। पांचवें प्रश्न की बात कर लें तो पांचवें प्रश्न में मैं कुछ इस तरीके से ऑप्शन दिए हुए थे। किस प्रावधान के अंतर्गत मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का गठन किया गया था? चार ऑप्शन दिए थे इसमें, जिसमें से पांचवें का बी ऑप्शन सही था। अगला जो प्रश्न है वो था नौवीं यानी उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य में भारतीय राष्ट्रवाद भ्रूणावस्था में थी, किस तथ्य को मानने वाले इतिहासकार, है ना, इस तथ्य को मानने वाले इतिहासकार जो हैं वो कौन से थे? तो इसमें छठवें के जो क्वेश्चन का आंसर था वो था हमारा ए नंबर का, यानी कि डॉक्टर आर सी मजूमदार और डॉक्टर एस एन सेन, है ना, ये आंसर इसका ठीक हो जाएगा। सातवें नंबर के क्वेश्चन जो की बात करें तो यह था अठारह सौ सत्तावन में लंदन में प्रकाशित होने वाले समाचार पत्र टाइम्स के संवाददाता कौन थे, जिन्होंने लिखा था उत्तरी भारत में गोरे आदमी की गाड़ी को कोई भी मित्रतापूर्ण दृष्टि से नहीं देखता था। इसका जो आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर का, यानी कि डब्ल्यू एच रसल इसका आंसर हो जाएगा। आइए जानते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ तो क्या था, आठवें नंबर का प्रश्न था, भारत की आत्मनिर्भर समाज व्यवस्था का वर्णन करते हुए किसने कहा था कि भारत की ग्राम व्यवस्था छोटे-छोटे गणतंत्र हैं? इसका जो आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ए, ए नंबर का इसका आंसर सही था, यानी कि चार्ल्स मैटकाफ। ठीक है, आइए जानते हैं अगले प्रश्न के बारे में, यानी कि 1956 के राज्य पुनर्गठन अधिनियम द्वारा किसने राज्य और संघीय क्षेत्रों की स्थापना की थी? तो नौवें का जो आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए सही हो जाएगा, इसमें आंसर नंबर ए इसका ठीक हो जाएगा, यानी कि चौदह राज्य और छः संघीय क्षेत्र। ठीक है, तो अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। दसवें नंबर का प्रश्न था, भारतीय रियासतों के शासकों के विशेष अधिकारों और प्रिवी पर्सों की समाप्ति कब की गई, है ना। तो दसवें नंबर का जो आंसर था वो था आंसर नंबर डी 1971। ग्यारहवें नंबर में पूछें तो पूछा गया था कि जेनेटिक कोड की विशिष्ट विशेषताएँ हैं। तो इसमें कुछ चार ऑप्शन भी दिए हुए थे और चार इसमें कथन दिए हुए थे जिनको अपन को बताना था। तो इसका जो आंसर दसवें नंबर ग्यारहवें नंबर का प्रश्न का हो जाएगा, इसका जो उपरोक्त सभी इसमें आंसर में ठीक था। अगले प्रश्न यानी बारहवें नंबर प्रश्न में देखा जाए तो क्या आया था कि पूछा गया था राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है। तो इसका जो आंसर था वो था पुणे में, यानी कि हमारे बारहवें नंबर का ए ऑप्शन ठीक हो जाएगा। तेरहवें नंबर के प्रश्न के बारे में जान लेते हैं। तो इसमें पूछा गया था भारत ने किस देश के साथ नीली अर्थव्यवस्था पर सतत विकास हेतु साझेदारी के लिए टास्क फोर्स का निर्माण किया है। तो इसका आंसर न हो जाएगा बी, इसका आंसर नंबर था बी, नॉर्वे इसका सही आंसर था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। चौदहवें नंबर में पूछा था आम की नीलम एवं अल्फांसो के मध्य क्रॉस से किस संकर किस्म का फल का विकास होता है। तो ये अगली जो है वो किस्म पूछी गई थी, आम की किस्म कौन सी है। तो इसमें चौदहवें नंबर के प्रश्न में सी आंसर सही था, रत्ना। पंद्रहवें प्रश्न में पूछा गया था राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की जननी सुरक्षा योजना के मुख्य उद्देश्य क्या हैं। तो इसमें हमारा ए ऑप्शन सही था, जिसमें माता एवं शिशु की मृत्यु दर को कम करना इसका सही आंसर हो जाएगा। सोलहवें प्रश्न की बात करें तो राष्ट्रीय कवि बाल कवि वैरागी का वास्तविक नाम क्या था, ये पूछा गया था। तो इनका नाम जो था वो था नंदराम, नंदराम इनका नाम हो जाएगा, डी ऑप्शन सही था इसका। सत्रहवें प्रश्न में देखें तो सात सागर नौ नारायण एवं चौरासी महादेव की परिक्रमा मध्य प्रदेश के किस नगर में संपन्न होती है। तो सत्रहवें नंबर का जो आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी उज्जैन इसका सही आंसर था।
राजा भोज के किस कवि ने जैन धर्म अपना लिया था? यानी कि अठारहवें नंबर के प्रश्न का आंसर हो जाएगा सी, महिपाल इसका सही आंसर था। उन्नीसवें प्रश्न में पूछा गया था विश्व विश्व प्रसिद्ध पर्यटन स्थल सांची का प्राचीन नाम यह भी था, यानी एक और नाम से भी सांची जाना जाता है, वह कौन था? तो इसका जो था वो आंसर नंबर ए सही था। काकड़ सॉरी काकड़ाम काकड़ाम इसका नाम था, बड़ा ही अजीब सा नाम था। बीसवें नंबर के प्रश्न के बारे में बात करें तो टंट्या भील का वास्तविक नाम था, टंट्या का नाम पूछा गया था, टंट्या भील जो थे उनका नाम पूछा गया था, तो इसका जो हो जाएगा ए ऑप्शन सही हो जाएगा, टांट्या उस उनका जो था नाम, वास्तविक नाम था। ये जान लेते हैं इक्कीसवें नंबर के क्वेश्चन के बारे में, किस संगठन ने व्योममित्र नाम का भारतीय रोबोट को विकसित किया था? तो इक्कीसवें नंबर के क्वेश्चन का आंसर जो था वो था इसरो। इसरो के द्वारा इसको विकसित किया गया था। बी ऑप्शन सही हो जाएगा इसका। गार्टर गार्टनर के अनुसार चार चरण परिपक्वता मॉडल को क्रम में व्यवस्थित किया जा सकता है, यानी बाईसवें नंबर का क्वेश्चन का जो आंसर था वो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। सूचना, सहभागिता, लेन देन और परिवर्तन, इसका सही आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन। तेईसवें नंबर का जो प्रश्न था, एक सामाजिक नेटवर्क के रूप में प्रतिनिधित्व किया जा सकता है, तो इसका जो ऑप्शन था वो थोड़ा सा विवादित टाइप का था, मुझे इसका मुझे लगता है मैं अपनी तरफ से बता रहा हूँ, बाकी इसका आंसर 90% ठीक ही होगा, जो कि था ट्री, इसका बी ऑप्शन ठीक हो सकता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है, आप देख लेना अपनी साइड से। चौबीसवें नंबर के प्रश्न में था I P V six protocol I P पते को परिभाषित करता है, तो चौबीसवें नंबर का जो ऑप्शन था वो था 128 बिट, यानी सी ऑप्शन इसका सही था। पच्चीसवें नंबर के प्रश्न में पूछा गया था, यह वरीयताओं को एकत्रित करके उपयोगिता, उपयोगकर्ता को हितों के बारे में स्वचालित पूर्ण पूर्वानुमान बनाने की एक विधि है, तो इसमें जो पच्चीसवें नंबर का प्रश्न था इसका बी ऑप्शन सही था, सोशल लक्ष्यीकरण, ठीक है, सोशल लक्ष्यीकरण जो था इसका सही हो जाएगा। छब्बीसवें नंबर का प्रश्न था, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की जन किस राज्य में जनसंख्या की दशकीय वृद्धि न्यून वृद्धि दर न्यूनतम रही है? तो छब्बीसवें का आंसर जो हो जाएगा बी, नागालैंड वह राज्य है।
सत्ताईसवें नंबर में पूछा गया था उर्वरक उद्योग के लिए कौन सा कच्चा माल नहीं है? तो कच्चा माल नहीं है तो ये हो जाएगा इसका कॉस्टिक सोडा, यानी कि डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अट्ठाईसवें नंबर में पूछा गया था निम्नलिखित में कौन सा सुमेलित नहीं है? इसमें जो आंसर था इसका हो जाएगा option number C Elbrus. Elbrus जो है इसमें एशिया में नहीं है, ये कहीं और पड़ता है, तो ये इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। आइए जानते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में, जो कि उन्नीसवां नंबर, उनतीसवां नंबर का सॉरी क्वेश्चन था। सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को सुमेलित कीजिए। दो सूचियां दी हुई थी, उसमें से मैच द कॉलम करके टाइप का ये आंसर था। तो 29 का यानी कि उन्नीसवें उनतीसवें नंबर का जो आंसर था वो था हमारा ए। ए ऑप्शन में क्या था? ए ऑप्शन में ए का थ्री, बी का फर्स्ट, सी का फोर और डी का सेकंड, यानी कि ए ऑप्शन इसमें ठीक था। तीसवें नंबर के प्रश्न में भारत के निम्नलिखित में से किन राज्यों में पवन ऊर्जा के विकास की संभावनाएं अधिक हैं? तो ये तीसवें नंबर के प्रश्न का आंसर जो था वो सी ऑप्शन सही था, यानी तमिलनाडु और गुजरात, इसका सही आंसर हो जाएगा। इकतीसवें नंबर के प्रश्न के रूप में अगर देखा जाए तो पूछा गया था कि बिंदुसार के शासनकाल में अशोक ने अवंती महाजनपद जीत कर मौर्य साम्राज्य में मिला लिया था, इसका उल्लेख किस ग्रंथ से मिलता है? तो इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है, इसमें कौटिल्य का अर्थशास्त्र से भी इसको मिलता है और बुद्ध घोष की सम, सम्मत पासादिका से भी इसका मिलता है, यानी ए और बी में से कुछ इसका हो सकता है। अपनी साइड से आप देख लीजिएगा, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है, मुझे इसका मिला नहीं ठीक से। बत्तीसवें नंबर के क्वेश्चन के बारे में बात करें तो चचनामा के अनुसार छठवीं और सातवीं शताब्दी में सिंधु देश की राजधानी क्या थी? तो बत्तीस नंबर का जो था वो हो जाएगा ए ऑप्शन सही, यानी कि देवल इसकी राजधानी थी, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। तैंतीस नंबर के क्वेश्चन के बारे में बात करें, मुगल कालीन ग्रंथ मासिर ए आलमगिरी किसकी रचना है? यानी थर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन का हो जाएगा ए, इसका साकी मुस्तैद खां, ए ऑप्शन ठीक हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में मध्यकालीन भारतीय इतिहास में पनही तथा उपानह का उल्लेख किस संदर्भ में किया जाता है या मिलता है? तो इसका ऑप्शन जो था, इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, डी आंसर सही हो जाएगा इसका।
पैंतीसवें नंबर के क्वेश्चन के बारे में बात करें, आदि ब्रह्म समाज की स्थापना की थी, तो आदि ब्रह्म समाज की स्थापना जो इसमें थोड़ा सा विवादात्मक आदि शब्द जोड़ दिया है। आदि जो था, अगर आदि की जगह भारत ब्रह्म समाज की बात कर लेते तो केशव चंद्र सेन हो जाता है इसमें, और ब्रह्म समाज की स्थापना की थी राजा राम मोहन राय ने। तो इसका जो क्वेश्चन था इसका आंसर इसमें थोड़ा सा ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है। अब जौन सा आंसर पीएससी ठीक माने वो उसका आंसर ठीक हो जाएगा। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करें तो 36 नंबर का जो क्वेश्चन था वो था मध्य प्रदेश में निम्नलिखित राज्यपालों में से कौन हरियाणा के मुख्यमंत्री रहे हैं? तो देखें कौन रहे थे, तो इनका 36 का जो रहेगा वो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, डॉक्टर भगवत दयाल शर्मा, इसका आंसर ठीक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो था, मध्य प्रदेश के निम्नलिखित मुख्यमंत्रियों में से कौन मध्य प्रदेश विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष के पद पर नहीं रहे हैं? तो 37 का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, यानी कि दिग्विजय सिंह जो हैं वो इसका आंसर हो जाएगा। वो सॉरी दिग्विजय सिंह, इसमें ऑप्शन चार जो थे वो ऑप्शन दिए हुए थे और इसके कूट भी दिए हुए थे, तो इसमें से ए ऑप ए कूट यानी कि केवल वन और टू, यानी कि ए ऑप्शन इसका सही था, केवल वन और टू जो रहे ऑप्शन नंबर पे, यानी कि दिग्विजय सिंह और मोतीलाल वोरा, ये जो हैं इनके सही आंसर हो जाएंगे इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करें तो अगले क्वेश्चन जो था वो वो मध्य प्रदेश विधानसभा की कार्यवाही का सही क्रम चुने। तो सही क्रम चुनने के लिए लिखा गया था और पूछा गया था, तो 38 का जो हो जाएगा वो हो जाएगा सीधा सीधा आंसर की ओर चलते हैं हम, तो सी नंबर का इसका आंसर जो था वो ठीक था, टू थ्री फर्स्ट और फोर्थ, ठीक है, ये इसका सही क्रम हो जाएगा। 38 के बाद आइए चलते हैं 39 नंबर के क्वेश्चन पर, यानी उनतालीसवें नंबर क्वेश्चन पर। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय न्यायालय के निम्नलिखित यानी निम्नांकित मुख्य न्यायमूर्तियों में से कौन भारत के उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीश नहीं रहे हैं? तो 37 का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर का न्यायमूर्ति एस के झा, इसका आंसर सही हो जाएगा, सी ऑप्शन सही था। मध्य प्रदेश में नगर पालिकाओं में अनुसूचित जनजातियों हेतु अन्य स्थानों के आरक्षण का प्रावधान भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो चालीसवें नंबर का ऑप्शन नंबर ए आंसर सही हो जाएगा, 243 ना फर्स्ट।
ये जानते हैं इकतालीस, इकतालीसवें नंबर के क्वेश्चन के बारे में। चला जाएगा आगे ही रहेगा, ये यहीं पर था, सॉरी। हाँ, भारत शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत भारतीय विधायिका का अंतिम निर्वाचन किस वर्ष में आयोजित किया गया था? तो ये इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी ऑप्शन सही था इसका, इकतालीस का बी ऑप्शन सही था। ये जानते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। संविधान सभा के प्रथम मनोनीत उपसभापति कौन थे? तो 42 नंबर का जो था वो था फ्रैंक एंथोनी। फ्रैंक एंथोनी जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। 43 नंबर का प्रश्न जो था वो था निम्न में से कौन सी अभिव्यक्ति भारत के संविधान के अनुच्छेद 108 के अंतर्गत दोनों सदनों की संयुक्त बैठक आहूत करने के सूचना के संबंध में उचित है? तो 43 का जो था वो था ए, राष्ट्रपति का आशय, ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो था, भारत के संविधान का अनुच्छेद 24 जोखिमपूर्ण कार्यों से संबंधित कारखानों में बालकों के नियोजन के को निषेध करता है, ऐसा निषेध है। इसका जो था वो ए ऑप्शन सही था, पूर्ण निषेध जो था इसका सही ऑप्शन, ऑप्शन हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। 45 नंबर के आंसर क्वेश्चन के बारे में बात करें, भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के संबंध में कौन सा कथन सही था? दो कथन दिए हुए थे जिसमें से ये थोड़ा सा इसका जो क्वेश्चन था वो था आंसर इसका कौन सा हो जाएगा, फोर्टी फाइव का जो था वो सी नंबर का ऑप्शन इसमें सही था, यानी कि एक और दो दोनों ही सही थे इसमें। 46 के बारे में बात कर लेते हैं। तो 46 में पूछा गया था मध्य प्रदेश में कुल वनों के प्रतिशत भाग पर सागौन के वृक्ष पाए जाते हैं, तो इसका जो था ऑप्शन नंबर बी ठीक हो जाएगा, लगभग 20% भाग में क्या होते हैं, सागौन के वृक्ष पाए जाते हैं। 47 की बात करें, बेतवा नदी निकलती है, तो बेतवा नदी विंध्याचल पर्वत श्रेणी से निकलती है। ये हमने अपने नदियों के वीडियो में बिल्कुल सेम इसी तरीके से डिस्कस किया था, यानी कि ये सीधा सीधा उसी को उसी वीडियो से ये क्वेश्चन आया है या फिर हम इसको पढ़ चुके हैं हमारे वीडियो में। तो 47 का ये विंध्यन पर्वत श्रेणी यानी विंध्यन पहाड़ियों से निकलती है बेतवा नदी, तो ये इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर। 48 में जो पूछा गया था मध्य प्रदेश के किस भाग में वार्षिक तापांतर अधिक होता है, तो इसका जो ऑप्शन था दक्षिणी भाग में, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। मध्य प्रदेश में ग्रीष्म ऋतु में औसत तापमान बढ़ता है, तो इसका आंसर जो था वो बी हो जाएगा, यानी कि पूर्व से पश्चिम की ओर, सेकेंड, पूर्व से पश्चिम की ओर इसका जो है वो तापांतर बढ़ता है।
अधिक अगला क्वेश्चन था, अधा अधात्विक खनिज है। अधात्विक मतलब नॉन मेटेलिक जो पूछा गया था मिनरल जो होता है वो कौन सा होता है, तो 50 का हो जाएगा ए नंबर का संगमरमर। अगला आंसर क्वेश्चन पूछा जो गया था वो था मनुष्य में कितनी जोड़ी कपाल तंत्रिका पाई जाती हैं, तो 51 का जो था वो बी ऑप्शन यानी कि 12। 52 में किसकी परिभा पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का पिरामिड जो है वो कैसा बनता है, तो पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा बनता है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। 53 में पूछा गया था भोजन में मोनोसोडियम ग्लूटामेट जो है यानी एमएसजी का उपयोग किया जाता है, किसके लिए किया जाता है, तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही था, स्वाद बढ़ाने के लिए इसका जो है प्रयोग किया जाता है। 54 नंबर के प्रश्न में पूछा गया था आपदा प्रबंधन एक्ट बनाया गया था, ये कब बनाया गया था, तो ये 2005 यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। 55 नंबर के क्वेश्चन में था इसमें से कौन बीमारी कोरोना वायरस से संबंधित है, तो कोरोना वायरस से संबंधित है इसमें ऑप्शन नंबर डी यानी उपरोक्त सभी था, सारी की सारी बीमारियां जो हैं वो किससे संबंधित है, कोरोना वायरस से संबंधित है। 56 में पूछा गया था इस प्रकार की माध्यम माध्यमिक मेमोरी कौन सी नहीं है, है ना, तो रैंडम एक्सेस मेमोरी यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। एक्सएमएल का पूरा नाम पूछा गया था यानी कि 57 का जो था वो एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज था, बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। 58 नंबर के में पूछा गया था माइक्रोवेव में विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं जिनकी सीमा की आवृत्ति होती है, किस तरीके से इसका ऑप्शन का आंसर जो था वो हो जाएगा। ये जो था थोड़ा सा विवादात्मक क्वेश्चन था, इसमें आप स्टार बना लीजिएगा, इसका आंसर मुझे मिला नहीं, आप अपनी साइड से देख लीजिएगा इसका आंसर क्या हो सकता है। ब्लोफिश एक प्रकार का है, तो 59 नंबर का जो क्वेश्चन था उसका number answer answer number A इसमें ठीक था, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। 60 में पूछा गया था रोबोटिक्स के संदर्भ में प्यूमा क्या है, यानी प्यूमा का जो है वो फुल फॉर्म पूछा गया था, तो इसका सी ऑप्शन जो था वो सही था, यानी programmable universal machine for assembly इसका जो था वो सही आंसर था। अगला जो क्वेश्चन था 2011 में ज, के जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की किस जिले में सर्वाधिक लिंगानुपात था, तो लिंगानुपात जो है वो इकसठवें नंबर का क्वेश्चन बी इसका सही हो जाएगा, यानी कि बालाघाट इसका सही आंसर हो जाएगा। मध्य प्रदेश का फसल क्षेत्र में विकास दर वर्ष 2016-17 के लिए है, तो ये क्या था, इसका आंसर नंबर डी सही हो जाएगा, 34.14 इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी।
अगले क्वेश्चन में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज सिर्फ मध्य प्रदेश में ही पाया जाता है? तो ये बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन था दोस्तों, पन्ना में पाया जाता है हीरा, इसका सही आंसर था ऑप्शन नंबर सी। अ, अगले क्वेश्चन में मध्य प्रदेश जनजातीय संग्रहालय किस शहर में अवस्थित है? तो ये, अ, जहाँ पे, जहाँ से मुझे मिला है, जहाँ तक कि मुझे पता है कि ये भोपाल में, अ, जो है, अ, जनजातीय संग्रहालय है, लेकिन फिर भी इसमें आंसर नंबर ए दे रहा है, तो ये थोड़ा सा आप अपनी साइड से देख लीजिएगा कि इसमें कौन सा नंबर सही हो जाएगा। ठीक है, भोपाल इसका वैसे, अ, सही आंसर मुझे लग रहा है। अगले क्वेश्चन में देखें तो आकांक्षा योजना के बारे में पूछा गया था। आकांक्षा योजना जो है वो किससे संबंधित है? तो आकांक्षा योजना जो है यानी 65 का जो था वो हमारा ए आंसर सही था, ए ऑप्शन। अनुसूचित जाति ज-, छात्रों के को प्रतिस्पर्धात्मक परीक्षाओं हेतु कोचिंग देने से ये संबंधित है, है ना। तो अगला क्वेश्चन जो था वो मध्य प्रदेश का पन्ना जिला किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? अभी अभी हमने बात की है तो दोस्तों ये हीरा के लिए प्रसिद्ध है और मध्य प्रदेश में ही इसको, अ, अ, हमारे पूरे भारत में ये निकाला जाता है, यहीं से, अ, इसका उत्खनन होता है। अगला जो क्वेश्चन था, चंबल नहर सिंचाई परियोजना संबंधित है, किस, अ, सिंचाई परियोजना से संबंधित है? तो ये इसका ऑप्शन नंबर सी था। हमारे वीडियो नदियों वाले वीडियो में हमने इसको भी डिस्कस किया था, ये चंबल नदी कहाँ मिल जाती है, यमुना में मिल जाती है। तो ये, ये ठीक अगर जिसने वो वीडियो देखा होगा तो ये ऑप्शन, ये आंसर जो रहा है, वो, अ, उसका सही हो गया होगा, सीधी सी बात है, है ना, सही आंसर जो है वो टिक करके आया होगा। अगला क्वेश्चन जो है वो है 68 नंबर का, वो है जवाहरलाल, जवाहर सागर, अ, जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये चंबल नदी पर, पर, अ, स्थित है, है ना। चंबल नदी की बात भी हमने उस वीडियो में की थी, तो अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो आप ज़रूर देख सकते हैं। 69 में था मध्य प्रदेश की प्रमुख फसल जो है वो क्या है? तो इसमें गेहूं मध्य प्रदेश की प्रमुख फसल है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में था निम्न में से, निम्न में से कौन सी एक फसल व्यापारिक फसल नहीं है? तो इसका बाजरा यानी डी ऑप्शन सही हो जाएगा। सत-, 71 नंबर के प्रश्न में जो था वो था निम्नलिखित राज्यों और उनके संबंधित मुख्यमंत्रियों का अ, मिलान करें जो भारत के प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। तो इसमें पाँच जो हैं वो, अ, प्रमुख प्र-, मुख्यमंत्री थे जो कि प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। तो इसमें जो ऑप्शन था वो ऑप्शन नंबर डी इसमें सही था, यानी कि सेकंड ए का सेकंड था, बी का फिफ्थ नंबर का, सी का फोर्थ नंबर का, डी का आई यानी कि फर्स्ट नंबर का और ई का जो था वो थर्ड नंबर का आंसर सही था। ऑप्शन नंबर डी इसमें सही हो जाएगा।
72 नंबर के प्रश्न में पूछा गया था, भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायालय में निम्नलिखित में से किस प्रकार के न्यायाधीश या न्यायाधीशों की नियुक्ति की जा सकती है? तो दो कथन दिए हुए थे दोस्तों, इसमें से जो ऑप्शन था वो ऑप्शन नंबर डी सही था, यानी फर्स्ट और सेकंड दोनों ही गलत दिए हुए थे इसमें, तो इसमें ये ऑप्शन सही हो जाए। सॉरी मैं थोड़ा गलत हो गया है इसमें, 72 नंबर का ए जो था वो सही था, यानी कि एक और दो दोनों ही एक सही था और दूसरा गलत था, यानी कि ये ए ऑप्शन इसमें ठीक हो जाएगा। ए ऑप्शन यानी कि ए जो है फर्स्ट जो है वो सही है और सेकंड जो ऑप्शन में दिया है यानी अपना जो कथन दिया है वो गलत है, यानी अतिरिक्त न्यायाधीश जो है वो गलत है। तो आइए जानते हैं थर्ड सेवेंटी थर्ड नंबर के क्वेश्चन के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सा केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र का उद्यम सी पी एस ई भारत सरकार के लोक उद्यम विभाग द्वारा सूचीबद्ध दो जनवरी उन्नीस दो हज़ार बीस महारत्न की श्रेणी में नहीं आता है? तो ये नहीं आता है डी नंबर का, यानी कि oil India limited, D option इसका सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन था, वित्तीय क्षेत्र के मूल्यांकन मूल्यांकन समिति सह अध्यक्ष किसके द्वारा की जाती है, है ना? तो committee of finance committee on financial sector assessment जो है वो किसके द्वारा की जाती है? तो 74 का जो था वो इसका जो क्वेश्चन का आंसर जो है वो मुझे कंफर्म नहीं हो पाया है दोस्तों, तो इसका आंसर आप अपनी साइड से देख लीजिएगा क्या होता है, तो इसका जो है वो आप देख लीजिएगा अपनी साइड से। अगला जो क्वेश्चन था, अगला सेवेंटी फाइव नंबर का गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों यानी कि एन बी एफ सी के लिए लोकपाल योजना 2018 को किस दिनांक को भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा प्रभावी रूप से पेश किया गया था? तो इसका जो आंसर हो जाएगा सेवेंटी फाइव का डी, यानी कि 23 फरवरी 2018 इसका आंसर ठीक हो जाएगा। 76 में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, दो कथन दिए हुए थे जिनमें से हमें बताना था कौन सा ठीक है। तो 76 का जो था वो ऑप्शन नंबर बी ठीक था दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी इसमें ठीक हो जाएगा। 77 नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष के बारे में पूछा गया था, तो इसका जो था वो सी नंबर का सही था, अरविंद पनगड़िया जो इसके उपाध्यक्ष जो हो जाएंगे, प्रथम उपाध्यक्ष थे। अगला प्रश्न जो था वो था राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति के नामों की सिफारिश करने वाली समिति कौन में कौन शामिल नहीं था, है ना, कौन शामिल नहीं होता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, राज्यपाल जो है दोस्तों वो इसमें शामिल नहीं होता है।
79 नंबर के प्रश्न में पूछा गया था, राष्ट्रीय हरित न्याय न्यायाधिकरण के किस, किसी भी निर्णय से व्यवस्थित व्यवस्थित कोई व्यक्ति सर्वोच्च न्यायालय न्यायालय में अपील कितने दिन के भीतर दायर कर सकता है? तो इसका जो सही ऑप्शन था वो था डी, है ना, 79 का जो था वह डी, 90 दिनों के अंदर क्या कर सकता है वह अपना जो है वो अपील कर सकता है। 80 नंबर में पूछा गया था, राज्य खाद्य आयोग की स्थापना किस कानून के अंतर्गत होती है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही हो जाएगा दोस्तों। आइए जानते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। 81 नंबर में पूछा गया था, किस फरवरी 2021 में किस पड़ोसी देश में सेना द्वारा तख्ता पलट किया गया था? तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था दोस्तों, इसका आंसर जो था वो म्यांमार था। 81 में क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। 82 में पूछा गया था, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका 82 का जो हो जाएगा आंसर बी, लुसाने में इसका मुख्यालय में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। 83 में पूछा गया था, किस भारतीय महिला ने व्यक्तिगत खेल में सर्वप्रथम ओलंपिक पदक जीता था? तो इसका आंसर जो हो जाएगा कर्णम मल्लेश्वरी, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो था, मध्य प्रदेश प्रशासन द्वारा खेल प्रशिक्षणों को प्रशिक्षकों को प्रदत्त किए जाने वाले निम्न में से कौन सा पुरस्कार सर्वोच्च है? तो इसमें जो हो जाएगा वो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, विश्वामित्र पुरस्कार जो है वो दिया जाता है इनको। अगला क्वेश्चन जो होगा, खेल एवं युवा कल्याण विभाग द्वारा स्थापित मध्य प्रदेश राज्य तीरंदाजी एकेडमी कहाँ स्थित है? तो ये जो है दोस्तों वो जबलपुर में स्थित है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। 86 नंबर का, भोपाल राज्य में मूल संस्थापक कौन थे? भोपाल के मूल संस्थापक के बारे में पूछा गया था, तो इसका ऑप्शन नंबर ए ठीक हो जाएगा, दोस्त मोहम्मद खान जो थे इसका ऑप्शन सही हो जाएगा। 87 में राजा वीर सिंह की राजधानी कहाँ थी? तो राजा वीर सिंह की राजधानी जो थी वो बांधवगढ़ थी, तो इसका ए ऑप्शन ठीक हो जाएगा। मांडू विजय दक्षिण विजय की कुंजी था, यह किसने कहा था? ऐसा किसने कहा था बोला गया है दोस्तों। तो ये जो 88 का आंसर हो जाएगा वो डी अमीर खुसरो द्वारा ये कहा, कथन जो है वो कहा गया था। 89 में देखें तो भीमबेटका के को किसने खोजा था? तो भीमबेटका को खोजने वाले थे ऑप्शन नंबर सी यानी कि डॉक्टर विष्णुधर विष्णुधर वाणकर, इनके द्वारा भीमबेटका को खोजा गया था।
90 में पूछा गया था मध्य प्रदेश में सर्वाधिक पाई जाने वाली जन जनजाति कौन सी है? बड़ा ही आसान क्वेश्चन था दोस्तों, सभी से बन गया होगा। ये जो था वो भील था, है ना। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली जनजाति भील है। और 91 जो था वो मैच द कॉलम था। कुछ घास के मैदान दिए हुए थे और देश या महाद्वीप दिए हुए थे, उनमें से देखना था। तो 91 का जो था हमारा सी ऑप्शन सही है, सही था। सी मतलब कि ए का जो था वो थर्ड, बी का फर्स्ट, सी का सेकंड और डी का फोर्थ, है ना। सी ऑप्शन इसका ठीक था। 91 क्वेश्चन की बात कर लें तो 91 हम देख चुके हैं, एक सेकंड ना, 91 हम देख चुके हैं। अगला क्वेश्चन जो है वो 92 नंबर का आना है, कहाँ गया 92, ये रहा। भारत के किस राज्य में सागौन वन के वन का क्षेत्र जो है वो सर्वाधिक है? तो इसका हमारा जैसा मध्य प्रदेश के एग्ज़ाम की बात हम कर ही रहे हैं तो मध्य प्रदेश के बारे में ही था ये क्वेश्चन, तो मध्य प्रदेश इसका सही हो जाएगा। डी नंबर का ऑप्शन इसमें सही था। 93 में निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं पूछा गया था? तो नहीं के लिए देखा जाए तो इसमें से 93 का जो सी चंदोली राष्ट्रीय उद्यान जो था वो गुजरात में नहीं है दोस्तों, तो ये इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। 94 में देखा जाए तो क्या पूछा गया था, भारतीय खनिज पदार्थों का भंडारण किसे कहा गया था? तो ये दोस्तों हमने पढ़ा ही होगा, अगर आपने पढ़ा होगा तो बहुत ही अच्छी बात है। तो ये छोटा नागपुर का पठार जो है वो इसको कहा जाता है, है ना। टेंथ क्लास में इसके बारे में बहुत डिटेल से दिया हुआ था, है ना। तो 94 का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। 95 में कुछ कथन दिए हुए थे, अभिकथन ए और उसके कारण दिए हुए थे, तो इसका जो है वो आप पढ़ सकते हैं, क्वेश्चन काफ़ी बड़ा है। तो इसका जो आंसर था वो मैं बता देता हूँ डायरेक्ट आपको। इसका ए नंबर का आंसर जो है वो ठीक था, यानी ए एवं आर दोनों ही सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या है, ठीक है, ए नंबर इसका सही हो जाएगा। 96 नंबर में पद्मश्री भूरीबाई किस किस लिए प्रसिद्ध हैं? तो इसका जो आंसर हो जाएगा ए, चित्रकारी के लिए ये प्रसिद्ध है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। 97 में पूछा गया था कैलाश सत्यार्थी का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था दोस्तों विदिशा जिले में, तो ये विदिशा इसका ऑप्शन नंबर डी जो हो जाएगा वो ठीक आंसर इसका हो जाएगा। 98 में पूछा गया था 750 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये अभी लगाया गया है रिसेंटली की ये करंट अफेयर से क्वेश्चन है दोस्तों, तो इसका 98 का हो जाएगा बी, रीवा जिले में इसको लगाया गया है।
अगला क्वेश्चन जो था, मिजोरम में स्थित फा, फावंगपुई राष्ट्रीय उद्यान को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो इसको जाना जाता है नीला पर्वत उद्यान, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका ठीक आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला जो हमारा और आखिरी क्वेश्चन जो था वो था फरवरी 2021 में प्रधानमंत्री द्वारा किस शताब्दी समारोह की शुरुआत की गई? तो इसमें जो ऑप्शन था वो ऑप्शन नंबर सी इसका यानी चौरा चौरी शताब्दी समारोह इसका आंसर ठीक हो जाएगा दोस्तों। तो ये रहा हमारा MPPSC के प्री का एग्ज़ाम यानी पेपर नंबर फर्स्ट का कुछ एनालिसिस जो कि आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। आपने जो अपना कीमती समय दिया है वो दिया है ImpClasses को, तो धन्यवाद दोस्तों।